अगले कॉलर के पास चलते हैं। जय हिंद, बोलिए।
हाँ सर। हाँ जैन सर, मैं दिगंबर प्रसाद मंगनाई बोल रहा हूँ सर।
हाँ हाँ,
मोदी का नाम उसको नहीं किसी ने दिया है, नहीं उसने किसी से लिया है। क्या कोई भी चाहेगा कि उसके राष्ट्र का राजा शिखंडी की भूमिका में हो, जिसको खड़ा करके जो चाहे तीर चलाता रहे? कुछ लोगों ने बहुत समय से सांप्रदायिक शक्तियों को बाहर रखने के नाम पर किसी न किसी महापुरुष का नाम लेकर या देकर पीढ़ी दर पीढ़ी शासन करने का जनता से वरदान प्राप्त कर लिया है। आज अन्ना हजारे, रामदेव जैसे महापुरुषों के आंदोलन से जनता जागरूक हो गई है कि मोदी की रेहड़ी पर मुगल काल से आज तक का इतिहास रखकर या अपनों द्वारा राजधर्म का जुमला लिखकर उसके विकास कार्यों को नकारा नहीं जा सकता। आज विपक्ष में यदि कोई है तो सिर्फ मोदी, हर जगह मोदी, सारे जग में मोदी। इसी तरह द्वापर में कृष्ण कृष्ण सब कौन खुश था, उसे मिटाने के लिए अपनों और पराया ने कोई कसर छोड़ी क्या? तब राजा भाई भतीजावाद, दुराचार, नारी अपमान, पुत्र मोह में डूबा था। मोदी के आने से डर इस चीज का है, उसका वंश कोई नहीं। सांप्रदायिक शब्द जिसने अमर अकबर अंथोनी को एक दूसरे के खिलाफ खड़ा कर देश को हर चुनाव में गृह युद्ध तक पहुंचा दिया है, इसका कहीं अंत न हो जाए, देश में कोई नयापन न आ जाए, Bharat को Bharat होने का गर्व न मिल जाए, यही डर सताता रहता है। परिवर्तन संसार का नियम है, वो होके रहेगा, वो होके रहेगा। जय हिंद, नमस्कार, धन्यवाद।
अगले कॉलर के पास चलते हैं। जय हिंद,
जय हिंद सर। मैं ये चाहता हूँ कि हमारे देश में सबसे पहले आडवाणी जी ने वो एक काला धन का मुद्दा उठाया था। मैं ये चाहता हूँ कि एक बार आडवाणी जी को भी बनाया जाए देश का प्रधानमंत्री, और उसके बाद अटल बिहारी मोदी जी को भी बनाया जाए। सर मैं ये कहना चाहता हूँ जी।
धन्यवाद। आप भी अपनी प्रतिक्रिया दे सकते हैं, आपको जो भी कहना है, क्योंकि देश में लोकतंत्र हो ना हो, हम कहते हैं Bindas बोल में हम लोकतंत्र दिखाते हैं और आपकी राय को रखने के लिए पूरे सम्मान के साथ आपका स्वागत करते हैं। आप जो भी राय रखना चाहते हैं, क्योंकि चर्चा जब तक नहीं होगी, अलग अलग मुद्दे जब तक सामने नहीं आएंगे, तब तक उत्तर देने वाले भी अपने तर्कों के साथ पूरे जोर शोर से खड़े नहीं होंगे। इसलिए मुद्दा अगर है तो दोनों पक्ष भी जरूरी है, तीसरा पक्ष भी जरूरी है। आप जिस भी पक्ष से है अपनी बात को कहें, क्योंकि ऐसी विभिन्न बातों को लेकर ही चिंतन मंथन होगा, मनन होगा और तभी हम आगे जा पाएंगे। विषय को न्याय देने के लिए भी इसकी आवश्यकता है। इसलिए आप अगर असहमत है, आप इस मुद्दे के ऊपर अलग राय रखते हैं, इसलिए कॉल नहीं करेंगे, ऐसे भावना में मत रहिए। आप अपनी बात को कैसे भी कह सकते हैं। अगले कॉलर के पास चलते हैं। जय हिंद।
बोलिए।
Yes sir. Sir नमस्कार सर।
नमस्कार, बोलिए।
सर मैं चाहता हूं कि नरेंद्र मोदी को प्रधानमंत्री बनाया जाए और ये और सब।
धन्यवाद। हम आपको एक और ऐसा वीडियो दिखाते हैं कि एक हमारे देश के पहले कानून मंत्री थे, अब विदेश मंत्री है सलमान खुर्शीद। ये सलमान खुर्शीद ने नरेंद्र मोदी को एक तरीके से सीधे सीधे बंदर कहा है और नरेंद्र मोदी को बंदर कहने का इंटरव्यू उन्होंने CNN IBN channel को दिया। उनके कर्टसी के साथ हम कुछ सेकंड का वीडियो उनका दिखाते हैं कि वो क्या कहते हैं, देखिए।
Anybody, you have a show of monkeys on the road, people will gather. And a lot of people who gather may be young, may be old.
और जब नरेंद्र मोदी को इन्होंने बंदर कहा है या बंदरों का खेल कहा है, तो एक और कार्टून मैं स्क्रीन पे फिर दिखाने के लिए कहूंगा कि जैसे ही उन्होंने ऐसा कहा तो दूसरी तरफ Social मीडिया में एक कार्टून आ गया है और वो कार्टून बजरंग बली दिखा रहा है नरेंद्र मोदी को। वो कह रहा है कि अगर आप हमको बंदर कहते थे, हाँ हम बंदर हैं, लेकिन हम सबसे बड़े बंदर हैं, अर्थात हनुमान है, महाबली है और बजरंग बली है। दूसरी तरफ यूपीए गवर्नमेंट अर्थात रावण की लंका दिखाई गई है। ये कार्टून है जो क्विक रिस्पांस में सलमान खुर्शीद के बयान के Against आया हुआ है। देखिए, नरेंद्र मोदी के फेवर में केवल भाजपा वाले ही बोलते हैं ऐसा नहीं है। नरेंद्र मोदी के फेवर में हिंदूवादी ही बोलते हैं ऐसा नहीं है। अब तो नरेंद्र मोदी को हिंदुत्व की बात करने की जरूरत नहीं, क्योंकि जब वो हिंदुस्तान की बात करते हैं तो उसमें सब आते हैं। कॉलर के पास चलते हैं। जय हिंद, बोलिए।
हाँ जी, जय हिंद। मैं कृपाल सिंह बोल रहा हूँ जम्मू से।
हाँ
हाँ जी, मुझे इस बारे में ये कहना है कि अपने आडवाणी जी को दो मौके दिए जा चुके हैं, 2004 और 2009 में।
हाँ,
तब वो ना तो इलेक्शन जीत पाए हैं, इसलिए वो प्रधानमंत्री भी नहीं बन पाए हैं। इसलिए अभी हम इनसे चाहते हैं कि ये अभी इनकी एज ही इनको इजाज़त नहीं देती है और ये मोदी जी को चांस दें और हमारे देश को गाइड करने के लिए, क्योंकि जैसे पता है सभी को कि यूपीए सरकार जो है, खास करके 2009 के बाद जो उसने काम किए हैं तो Bharat काफ़ी पीछे हो गया है, चाहे इसकी डिफेंस पॉलिसी हो चाहे इसकी फॉरेन पॉलिसी हो। तो इसलिए मोदी जी का आना या किसी नए लीडर का आना बहुत ज़रूरी है, जिनसे Bharat के लोगों को बहुत उम्मीद है।
धन्यवाद। अगले कॉलर के पास चलते हैं।
हाँ, जय हिंद सर।
जय हिंद, बोलिए।
सर मैं विवेकानंद बोल रहा था सर, बिहार से।
हाँ,
सर मैं ये कह रहा था कि आडवाणी जी को 2-3 बार चांस दिया गया देश में आजमाने के लिए, उनकी ताकत को आजमाने के लिए। उनकी ताकत जमी नहीं, लोगों को भाए नहीं। तो सरकार बनती है सर देश से बनती है ना, देश के लोगों से बनती है ना। तो आडवाणी जी को ये सोचना चाहिए कि देश के लोग जब उन्हें चाह नहीं रहे हैं तो मोदी जी को आगे करने के लिए।
धन्यवाद। अगले कॉलर के पास चलते हैं, आप भी कॉल कर सकते हैं। जय हिंद, बोलिए।
हाँ हेलो सर, नमस्कार सर।
हाँ
नमस्कार सर, मैं Basant Kumar Cape Town South Africa से बोल रहा हूँ सर।
बोलिए।
सर, जिस तरह से नरेंद्र मोदी जी का विरोध हो रहा है अपने देश में, ये तो जैसे कि अंग्रेजों का जो सरकार था उसके खिलाफ जैसे हो रहा था अभी हो रहा है। जिस तरह से यूपीए सरकार हमारी आवश्यकताओं पूर्ति को और जिस तरह से संरचना जो था वो फिर गुलामी की तरफ ले जा रही है। क्या ये जितने सारे सेकुलर हैं वही सारे नरेंद्र मोदी जी का विरोध कर रहे हैं? तो मैं जानना चाहता हूं उन सेकुलरों से कि क्या फिर हम गुलामी की तरफ मूव कर रहे हैं क्या?
धन्यवाद। अगले कॉलर के पास चलते हैं। जय हिंद,
जय हिंद सर।
बोलिए।
सर, नरेंद्र मोदी ही देश के प्रधानमंत्री बनने चाहिए, ये हम सभी की इच्छा है।
आगे।
हाँ जी, नरेंद्र मोदी ही देश के प्रधानमंत्री बनने चाहिए, ये सभी कार्यकर्ताओं की इच्छा है।
धन्यवाद। हम आपको परिणाम दिखाते हैं कि अगर ऐसा ही चलता रहा तो क्या होगा। देखिए
भाजपा संगठित नहीं हो पाएगी। भाजपा को इस वक्त एकजुट होकर देश को एक मजबूत नेतृत्व देना था, लेकिन आज भाजपा कहीं ना कहीं बटी दिखाई दे रही है। देश को मजबूत नेतृत्व नहीं मिल पाएगा। देश में जिस तरह से हर ओर मायूसी का माहौल है, ऐसे में देश की जनता में नई ऊर्जा का संचार करने के लिए एक मजबूत नेतृत्व की जरूरत है, जो देश को इस मायूसी से बाहर निकाल सके। देश के युवा वर्ग में मायूसी छाई रहेगी। आज देश का युवा नरेंद्र मोदी को देश का सबसे लोकप्रिय नेता मानते हैं। नरेंद्र मोदी में देश का युवा Bharat का भविष्य देखते हैं। अगर मोदी देश के प्रधानमंत्री नहीं बनते हैं तो ऐसे में देश का युवा मायूस हो जाएगा। Bharat घपले घोटालों वाला देश बना रहेगा। जिस तरह से आए दिन नए नए घोटाले सामने आ रहे हैं, उससे देश की छवि दुनिया में एक घोटालेबाज देश की बन गई है। ऐसे में देश को ऐसे नेतृत्व की जरूरत है जो भ्रष्टाचार से देश की जनता को राहत दे सके। आतंकवाद Bharat की जड़ों तक पैठ बना लेगा। Bharat सरकार आतंकवाद से लड़ने में दोहरा खेल खेल रही है। एक ओर तो आतंकवाद से लड़ने के नाम पर बढ़ चढ़कर वादे किए जाते हैं, तो वहीं दूसरी ओर वोट बैंक की राजनीति के नाम पर आतंकियों से सहानुभूति दिखाई जा रही है।
ये परिणाम होंगे। कई कॉलर हमारे साथ और भी जुड़े, उनके पास भी चलते हैं। जय हिंद, बोलिए।
हाँ, जय हिंद, जय हिंद। मैं इतना ही बोलना चाहता हूँ कि आज पूरे Bharat में एक ही जो कोई भी जो आम Social नेटवर्क में देखो या भारतीय आम जनता में देखो तो एक ही लोकप्रिय है, वो श्रीमान नरेंद्र मोदी है, उसके अलावा कोई नहीं है। तो मैं इतना ही जानता हूँ कि खुद की महत्वाकांक्षा छोड़ के राष्ट्रवाद की महत्वाकांक्षा को बढ़ावा दे और नरेंद्र मोदी जी को पीएम के उम्मीदवार को चुने। ये Bharat के लिए और अखंड Bharat का जो सपना है वो पूरा सिर्फ एक ही कर सकते हैं, वो श्रीमान नरेंद्र मोदी है। जय हिंद।
जय हिंद, धन्यवाद। अगले कॉलर के पास चलते हैं। जय हिंद, बोलिए,
हाँ जय हिंद सर।
क्या कहना है?
हाँ सर, मैं ये कहना चाहता हूँ कि अपने देश में नरेंद्र जी मोदी की जो आंधी चली है, इसको कोई भी माइकला रोक नहीं पाएगा। मेरा निवेदन है, मेरा।
धन्यवाद। हम यहां पर रुकते हैं एक छोटे से ब्रेक के लिए। ब्रेक के बाद दोबारा आएंगे। Bindas Bol जारी। ब्रेक के बाद आपका एक बार फिर से स्वागत है। आप देख रहे हैं Bindas Bol और Bindas में आपके सामने मुद्दा लेकर आए हम, क्या नरेंद्र मोदी का विरोध क्यों है? आपका क्या कहना है? आप कॉल करके, वीडियो में मैसेज देके या Skype पर वीडियो कॉल करके भी अपनी बात को रख सकते हैं। आप Social मीडिया के द्वारा Facebook पर और तमाम सारी Social साइट पर अपनी बात को रखेंगे तो भी हम उसको स्क्रीन पर दिखाएंगे। हम चाहते हैं कि दुनिया की अभिव्यक्ति करने की जितनी भी संसाधन है उनके द्वारा आप बोले, सोचे और Bindas बोलकर आपकी राय को दे। हम चुप है, यही हमारे दुखों का बहुत बड़ा कारण है। कॉलर, जय हिंद।
हाँ सर, नरेंद्र मोदी को पीएम बनाना चाहिए, क्योंकि सर उनका लोकप्रियता देश में सबसे अधिक है।
हाँ,
और <clears throat> जो भी सर ये सपोर्ट नहीं कर रहे हैं उनको, अगर ये नरेंद्र मोदी अगर आते हैं तो <clears throat> Congress का मतलब नामो निशान मिट जाएगा और उनकी लोकप्रियता को देखकर ये सब घबरा गए हैं। इसलिए मैं चाहूँगा कि नरेंद्र मोदी को ही बनाना चाहिए। और लाल कृष्ण आडवाणी जैसे उनका हेल्थ खराब है, इसकी वजह से वो आ नहीं पाए हैं, इसलिए मीडिया को भी इतना नहीं उछलना चाहिए उसके बारे में। धन्यवाद सर।
धन्यवाद। अगले कॉलर के पास चलते हैं। जय हिंद।
Suresh जी जैन, सीपी बस्ती, हनुमानगढ़, राजस्थान से बोल रहा हूँ जी।
चलिए हम धन्यवाद।
विकलांगों का पैसा।
आवाज नहीं आ रही कॉलर की, हम अगले कॉलर के पास भी चलेंगे। आप भी कॉल कर सकते हैं, अपनी बात को रख सकते हैं। जय हिंद, बोलिए।
Chavhanke जी नमस्कार। Bindas Bol में आपने मुझे मौका दिया, आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
हाँ
मुझे ऐसा लगता है कि जब आज के समय में पूरा विश्व, पूरी मीडिया के सर्वे मोदी जी के फेवर में है, तो उस वक्त मोदी जी का विरोध का मुझे कोई औचित्य नहीं नजर आता।
हाँ,
आज मीडिया के सारे सर्वे ने ये कह दिया है कि अगर मोदी जी के साथ BJP लड़ती है तो BJP को बम्पर फायदा मिल सकता है।
हाँ,
और मोदी जी ने अपने दम पर लगातार 3 बार गुजरात के चुनाव जीत करके अपने आप को साबित कर दिया है कि मोदी जी कितना मादा रखते हैं। ऐसे उसमें मुझे ये नहीं लगता कि अगर मोदी जी का विरोध अगर पार्टी के कुछ लोग कर रहे हैं, मैं उसको बिल्कुल भी फेवर नहीं करता।
धन्यवाद।
हेलो।
अगले कॉलर के पास चलते हैं। जय हिंद,
विजय कुमार सिंह।
बोलिए विजय कुमार जी।
हाँ, चनिया चंदौली। हाँ सर, हम बोल रहे हैं कि जो तीन मौनी बाबा बैठे हुए हैं Congress में,
हाँ,
अरे मनमोहन सिंह और सोनिया Gandhi और राहुल Gandhi, और उसके बाद तीन, एक सलमान खुर्शीद। हाँ, सलमान खुर्शीद जो है, अगर उसके पास हिम्मत है तो नरेंद्र मोदी के सामने आकर चंदौली से लड़कर देख ले। और नरेंद्र मोदी की क्या इमेज होती है और सलमान खुर्शीद की क्या इमेज है।
धन्यवाद।
हेलो।
सलमान खुर्शीद तो अपने पत्नी को भी नहीं जिता पाए। <laughs> अगले कॉलर के पास चलते हैं। जय हिंद, बोलिए।
हाँ हेलो, हाँ छत्तीसगढ़ से।
हाँ,
हाँ, ये मतलब मेरा ये है कि अगर देश को आगे बढ़ाना है और वास्तव में Bharat देश को पूरे दुनिया में सबसे आगे बढ़ाना है तो नरेंद्र मोदी को प्रधानमंत्री बनाना है।
धन्यवाद। देश के लिए मोदी से बात करने वाले ज्यादातर लोग नॉन BJP वाले हैं, आम दर्शक है, आम भारतीय, आम हिंदुस्तानी है, लेकिन अपनी बात मोदी के पक्ष में कह रहे, BJP के भी कार्यकर्ता कह रहे हैं, लेकिन BJP के सारे नेता इस विषय पर सहमत क्यों नहीं है? क्या प्रधानमंत्री की कुर्सी अपने आप को पाने के लिए यह सब कुछ हो रहा है? अगर ऐसा कोई कर रहा है तो क्या ये देश विरोधी कृत्य नहीं है?